हाय गाइस गुड मॉर्निंग तो अभी सुबह के 11 बज रहे हैं। आज भी मैं लेट हो गई उठने में बट अभी ठीक है तो कुछ टाइम से मेरी हैबिट ख़राब हो गई है तो मैं काम कर रही हूँ उस पर तो उठने के बाद सबसे पहले मैं पीती हूँ one glass warm water. As we all know कि वार्म वाटर हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए कितना अच्छा है और सुबह सुबह उठ के गर्म पानी पीना बहुत हेल्प करता है हमारी ओवरऑल हेल्थ को मेंटेन करने में। सो, उसके बाद ब्रश करने के बाद पीती हूँ मैं गर्म पानी। <laughs> उसके बाद फिर मैं सबसे पहली चीज़ जो करती हूँ वो है मेडिटेट। कुछ मंथ्स पहले मैंने ये हैबिट अपनी daily life routine में स्टार्ट करी है meditation करना और इससे काफ़ी हेल्प हुई है मेरी मेंटल हेल्थ को बैलेंस करने में। It's a very good habit. तो कई बार मैं टीवी पे गाइडेड meditation लगा लेती हूँ श्री श्री रविशंकर के या फिर खुद भी ब्रीदिंग एक्सरसाइज कर लेती हूँ, जैसे काउंट करना, ब्रेथ पे फोकस करना, अनुलोम विलोम करना और ओम का उच्चारण करना। बहुत टाइप के मेडिटेशंस होते हैं, मैं दो तीन तरह के करती हूँ, जैसे गाइडेड, फिर ब्रीदिंग एक्सरसाइजेज और यही सब कंबाइंड meditation. मेडिटेट करने के बाद आ, जो मैं करती हूँ वो है जर्नलिंग। जर्नलिंग भी कुछ मंथ्स पहले मैंने ये हैबिट स्टार्ट करी। It's very very good. इसमें you know I have a journal book, तो डेस्क पे मैं आती हूँ, फिर मेरे पास एक जर्नल बुक है जो मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर करी थी। अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। पहले मैं कल रात में जो बुक्स पढ़ रही थी उनको साइड रख रही हूँ। तो ये है मेरी journal diary, believe you can and you will and win the day. इस पे बहुत पॉजिटिव कोट्स लिखे हैं। अंदर जब हम इसको खोलते हैं इट्स लाइक अ प्लानर। इसमें आप अपने डेट्स लिख सकते हो, पूरे दिन का शेड्यूल लिख सकते हो टाइमिंग के साथ। और सबसे अच्छी बात यह है कि सबसे इसमें कॉलम्स हैं और सबसे ऊपर जो है वो है I am grateful for affirmations, goals, good habit to adopt, bad habits to leave. बहुत ही अच्छा जर्नल डायरी है ये और इसमें मैं लिखती हूँ। एंड हम सबको सबसे पहले ग्रेटफुल होना बहुत ज़रूरी है। हम जब भी सुबह उठे गॉड को हम थैंक यू करें कि आपने मुझे जो कुछ भी हमारी लाइफ में हमें मिला है। इट्स ऑलवेज़ इंपॉर्टेंट कि हम उन चीज़ों पे भी फोकस रखें जो हमारे पास है। तो मैं ये ज़रूर करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। इससे आपका हेड भी क्लियर हो जाता है। सुबह सुबह अपने थॉट्स लिख देना, पॉजिटिव चीज़ें लिखना, it really helps a lot.
सो ये वाला बुक कंप्लीट करने के बाद फिर मैं जो मेरी एक और डायरी है अभी वो उठाऊँगी। उसमें वैसे तो इसमें भी थिंग्स टू do मैं लिखती हूँ बट उसमें भी मैं लिखती हूँ। सो ये वाली जर्नल बुक मैंने ली थी अमेज़ोन से। अगर आप लोग बोलोगे तो मैं लिंक भी दे दूँगी। और नेक्स्ट अब जो मैं लेने वाली हूँ वो है मेरी ये पिंक क्यूट सी डायरी। ये जब मैं यूएस में पढ़ती थी मैंने वहाँ से ली थी। एक बहुत प्यारा सा स्टोर था, वहाँ पे सब कुछ पिंक था। तो हाँ, न्यूयॉर्क से मैंने ली थी, आई थिंक जर्सी मॉल या किसी मॉल से। इसमें मैं लिखती हूँ थिंग्स टू डू, उसमें भी मैं लिखती हूँ बट इसमें मैं और ज़्यादा डिटेल में लिखती हूँ। और या फिर रात में मैं लिख कर रख देती हूँ एंड सुबह उनको एक बार पढ़ लेती हूँ कि आज मुझे क्या-क्या काम करना है। इससे ना आपका एक माइंड सेट हो जाता है कि आज मुझे ये करना है, वो करना है। तो it it's very good you know to just clear your head first thing in the morning. So इसके बाद जो है मेरी कुक आ जाती है, मेरा favourite part of the day, मेरी चाय और नाश्ता लेकर, और कुछ कुछ बताती रहती है। तो मैं उसको पता रहता है कि मैं उठ गई हूँ, मैं फ़ोन कर देती हूँ कि इतने टाइम से ले आना, तो वो फिर नाश्ता लेके आ जाती है जैसे ही मैं ये सब काम करके फ्री होती हूँ। सो, आज नाश्ते में है ओट्स, वेजिटेबल ओट्स हैं ये, वही बनाती है। और सुबह मैं आलमंड्स खाती हूँ सोक्ड की हुई, और चाय, और ये मेरे प्यारे से गन्नू जी <laughs> सो क्यूट ना। और उसके बाद नाश्ता करने के बाद मैंने अपने मेल्स वगैरह पढ़े, जो भी वर्क रिलेटेड मेल्स होते हैं। एंड उसके बाद मैंने कुछ शॉपिंग करी थी, तो वो मैं सारे पैकेट्स में से निकालूँगी और अपने रूम में सेट करूँगी। एंड फिर मेरा second meal of the day होता है, वो होता है फ्रूट्स। तो आज मैं खा रही हूँ एप्पल और बनाना, मोस्टली मैं यही खाती हूँ, ये मेरा one of the favourite fruit है आई गेस. वैसे तो मैं सारे फ्रूट्स खाती हूँ, मैं चेंज करती रहती हूँ। और ये सो, ये फ्रूट्स खा खाऊंगी मैं अभी। तो second meal of the day हो गया मेरा फ्रूट्स। अब इसके बाद मैं क्या करने वाली हूँ देखो। एंड ब्रेकफास्ट करने के बाद मैंने शावर ले लिया था। शावर करने के बाद फिर मैं फ्रूट्स खा रही हूँ। तो second meal of the day ये है मेरा। सो, शावर लेने के बाद मैंने पूजा की थी, उसके बाद मैंने फ्रूट्स खाए थे और फिर रील्स का थोड़ा बहुत कंटेंट शूट किया था, फिर लंच किया था और वो मैं शूट करना एक्चुअली भूल गई। फिर अब शाम हो चुकी है और मैंने अपनी इवनिंग टी भी ले ली है। और मेरे रूम में जो है टेरेस बालकनी है, जहाँ पर मैंने कुछ चार पांच प्लांट्स रखे हुए हैं। कुछ मैंने अपने रूम में भी रखे हैं, वो भी बहुत प्यारे से हैं, कभी दिखाऊँगी बट अभी ये वाले प्लांट्स को मैं पानी देने आ गई हूँ। कई बार मैं सुबह शाम भी देती हूँ बट ऑब्वियसली मैं बहुत लेट उठी थी तो आज मैं शाम में ही दे रही हूँ। और सब कुछ मुझे ग्रीन और ऐसा वाइट ऐसे करके रखना बहुत अच्छा लगता है because it's very soothing. I love white colour, I love green colour, all the soothing colours. मुझे तड़कीले भड़कीले कलर अच्छे नहीं लगते, इसलिए मैंने अपने रूम का थीम भी white, green and you know light colours ऐसा ही रखा है, बहुत ज़्यादा not so much of colours. तो ये देखो कितने प्यारे लग रहे हैं ये प्लांट्स। You know plants अपने आसपास रखना बहुत अच्छा होता है, लिविंग थिंग्स रखना ये एनवायरनमेंट के लिए भी अच्छा है। जितना ज़्यादा हो सके प्लांट्स रखने चाहिए घर में, बाहर भी लगाने चाहिए। एंड you know इससे वाकई बहुत पॉजिटिव सा भी लगता है and it's very good for overall being. और कुछ मैंने ग्रीन कलर की बॉल्स भी अपने टेरेस बालकनी में रखी हुई हैं। And you know chair table, कभी-कभी शाम में या सुबह मैं यहाँ पे meditation करती हूँ एंड चाय पीती हूँ। That's all. और एक मेरा प्लांट uh, मैंने अंदर सीढ़ियों पे रख दिया था because उसके यहाँ पे बहुत ज़्यादा धूप आ रही थी तो वो सूख रहा था, तो उसकी हेल्थ को बचाने के लिए मैंने यहाँ पे रख दिया। ये पहले मेरी टेरेस बालकनी में ही था, तो इसको मैं यहाँ आकर पानी देती हूँ, अभी यहाँ पर ही रखती हूँ। नीचे भी मेरे घर में, ये तो आ, मेरे फ्लोर पे है, बट नीचे भी मेरे घर में बहुत सारे प्लांट्स हैं, फ्लावर्स हैं, वो भी मुझे कभी हुआ तो दिखाऊंगी किसी ब्लॉग में। ये वाले तो बस मेरे रूम में जो है और रूम की बालकनी में ये वो है, but I just love you know surrounded by plants and greenery. So yes, तो थोड़ा सा और मैंने वाटरिंग की प्लांट्स की। That's it. Oh God, just look at this one, it's too cute. So so, इसके बाद शाम में मैं जाती हूँ जिम, बट आज मुझे कुछ और भी काम है तो शायद मुझे जिम स्किप करना पड़ रहा है because uh, आगे देखते हैं ब्लॉग में, आप लोग देखना मैंने जिम स्किप किया है नहीं। और यहाँ पे मैंने अपनी बॉटल को भी, बॉटल बोल रही हूँ, अपनी बॉटल से अपनी बॉल को भी धो दिया। और uh, हाँ। सो, अभी इसके बाद जैसे कि मैंने बताया कि मैं जिम जाती हूँ बट आज मुझे कुछ काम है तो आज मैं जिम स्किप कर रही हूँ बिकॉज़ अगर मैं जिम जाऊँगी तो टाइम बहुत कम पड़ जाएगा। तो चलो फिर नेक्स्ट देखते हैं कि मैं क्या करती हूँ। सो, जिम मुझे स्किप करना पड़ा बिकॉज़ मुझे जाना है हेयर स्पा कराने एंड शॉपिंग भी थोड़ा इम्पोर्टेंट है इसलिए मैंने स्किप कर दिया। तो बिकॉज़ मुझे अभी का अपॉइंटमेंट मिला तो मैं जा रही हूँ हेयर स्पा कराने। बहुत ट्रैफिक था आजकल, यूजुअली भोपाल में बहुत सारा ट्रैफिक रहने लगा है। सो ठीक है, वैसे भी शाम के टाइम तो रहता ही है। तो ये देखो हमारा सुंदर सा प्यारा सा भोपाल, कुछ भी हो लेकिन भोपाल बहुत सुंदर है और ग्रीनरी बहुत ही ज़्यादा है। तो बस अब मैं जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं गई एच एन एम, पहले मैं शॉपिंग करूँगी उसके बाद सैलून जाऊँगी। तो ये मैं आ गई हूँ एच एन एम, यहाँ से मैं करूँगी कुछ शॉपिंग। अभी मैं जाऊँगी, कलेक्शन देखूँगी and stay tune guys. So मैंने कुछ कुछ ले लिया है और ये मैं बिल करवा रही हूँ। एंड बिकॉज़ मेरे पास टाइम कम था तो मैंने जल्दी से पिक किया आउटफिट्स। और ये मैं तो ये मैं करवा रही हूँ अब hair spa. And hair spa कराने के बाद एक्चुअली जब मैं सैलो में थी तो मेरी फ्रेंड का फ़ोन आया कि यार थोड़ी देर के लिए क्लब आ जा। वैसे तो मैं बहुत थक गई थी आज, ऐसा कोई प्लान नहीं था, बट मैंने कहा चलो ठीक है थोड़ी देर के लिए मैं आ जाती हूँ। सो बीच में मैंने कहीं पर रुक कर नारियल पानी भी पिया था, बट वहाँ पर मैं <laughs> शूट करना भूल गई बिकॉज़ मैं ऑलरेडी बहुत थक गई थी। एंड ऑल्सो जिन लोगों को भी नहीं पता, मैं अल्कोहल वगैरह कंज्यूम नहीं करती हूँ, तो इसलिए मैं क्लब जाने से पहले you know ऐसे नारियल पानी हो गया या शेक वगैरह, कोई भी एनर्जी ड्रिंक, कभी चाय, ऐसे सब। चाय तो मैंने शाम में पी ली थी, तो ये लेकर जाती हूँ, उससे आप डिहाइड्रेटेड फील नहीं करते हो, लो ऑन एनर्जी नहीं लगते हो। तो ये मैं आ गई हूँ क्लब। थोड़ा सा ही बस मैंने डांस किया हाफ एन आवर के लिए बिकॉज़ मैं बहुत थकी हुई थी। थोड़ी बहुत मस्ती करके बस ये मैं निकल गई क्लब से बाहर। मेरी फ्रेंड्स तो वहीं रह गई, लेकिन मुझे जल्दी आना था तो मैं निकल गई। एंड ये मैं जा रही हूँ फाइनली अपने घर। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत मैंने व्यू को कैप्चर किया और अभी जाना मत जाना मत, अभी मैं थोड़ा सा और है, तो स्टे ट्यून।
Bye so guys अब मैं जा रही हूँ घर। मैंने पार्टी कर ली और मेरे फ्रेंड्स तो और देर तक रुके बट मैं नहीं रुकी because obviously आज का दिन काफ़ी प्रोडक्टिव था और मुझे टाइम से जाना था because कल मॉर्निंग में मेरा शूट भी है। So bye guys
Like, share, subscribe to my YouTube channel and my Insta I D Sakshi T H K. और अब बस मैं घर आ गई हूँ, अपने फेस को क्लीन करूँगी और सो जाऊँगी। Good night, bye guys.